dehradun के सिल्वर सिटी में 7वें dehradun अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल का आगाज हो गया। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने शुक्रवार को 7वें dehradun अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल में प्रतिभाग किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य में बड़ी संख्या में फिल्म निर्माता शूटिंग के लिए उत्तराखंड आ रहे हैं। फिल्म निर्माण के लिए राज्य सरकार के द्वारा बेहतर सुविधाएं प्रदान की जा रही हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में फिल्मकारों के हित में फिल्मांकन की स्वीकृति के लिए ऑनलाइन सुविधा उपलब्ध करवाई गई है। अब एक सप्ताह के अंदर ही फिल्मांकन की स्वीकृति प्रदान की जा रही है। उन्होंने कहा कि उत्तराखंड आने वाले समय में फिल्म मेकर्स का पसंदीदा डेस्टिनेशन बनेगा। उन्होंने ये भी बताया कि आने वाले समय में दिल्ली dehradun एलिवेटेड एक्सप्रेस वे से दिल्ली से dehradun का सफर महज 2 से 2.5 घंटे में किया जा सकेगा।
प्रकार से भगवान के द्वारा दी हुई, प्रकृति द्वारा प्रदत्त सभी कुछ है। यहाँ पर नदियाँ हैं, यहाँ पर हमारे विशाल मात्रा में वनों की संख्या है, नदियाँ हैं, पर्वतराज हैं, यहाँ का शुद्ध वातावरण है, यहाँ की अच्छी अच्छी हमारी वैलियाँ हैं, हिम के शिखर हैं और ग्लेशियर हैं। तो निश्चित रूप से फिल्मों के लिए सबसे अच्छा माहौल हमारे उत्तराखंड में है। वो जितना और सकारात्मक होता है, हमने सभी लोगों से, फिल्म से जुड़े हुए सभी प्रकार के लोगों का हमने आह्वान किया है कि वो उत्तराखंड में आए और उत्तराखंड की सरकार, हम सब लोग निश्चित रूप से जो भी प्रोत्साहन देना होगा, जो भी उनका सहयोग करना होगा, हम करेंगे और हम सबको आमंत्रित भी करते हैं।
7वें dehradun अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल में Bollywood के कई दिग्गज कलाकारों ने भी भाग लिया। साथ ही इस दौरान आयोजक राजेश शर्मा ने सभी अतिथियों का धन्यवाद भी किया।
देखिए, ये उत्तराखंड जो है, कहते हैं कि स्विट्ज़रलैंड जैसा है, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि ये स्विट्ज़रलैंड से बेटर है। और ये मैं नहीं कहता हूँ, जितने भी हमारे पिछले डायरेक्टर्स आए हैं पिछले 7 सालों में, सुभाष घई जी, रमेश सिप्पी साहब, मधुर भंडारकर साहब, सतीश कौशिक साहब, उन्होंने काफ़ी फिल्में यहाँ बनाई हैं और फ्यूचर में भी बना रहे हैं। और इसकी खूबसूरती को अभी एक फिल्मों के द्वारा अच्छी तरीके से निखारा नहीं गया है, जिसके ऊपर सीएम साहब लगे हुए हैं। उन्होंने अच्छी फिल्म पॉलिसी बनाई है और I hope कि नेक्स्ट कुछ कपल ऑफ ईयर्स में यहाँ पे आपको अच्छी अच्छी और बड़ी बड़ी फिल्में शूट होते हुए और प्रदर्शित होते हुए देखेंगे।
फेस्टिवल में कैबिनेट मंत्री सुबोध उनियाल के साथ साथ फिल्म निर्माता निर्देशक मधुर भंडारकर, रामायण में सीता का किरदार निभाने वाली अभिनेत्री दीपिका चिखलिया, महाभारत में द्रौपदी का अभिनय करने वाली अभिनेत्री रूपा गांगुली, हास्य कलाकार ahsaan qureshi, बृजेंद्र काला, रोहित राय, जश्न अग्निहोत्री, गणेश कमालकर, पराग मेहता, शाहिद मालिया, शाहीन मालिया, अरमान, करण राजदान, दीपिका हेमंत, संभुल, एहतिशम, पूजा नीरव, शबीर जुबैर, पितावर त्रिपाठी, विक्रम कोचर आदि लोग मौजूद रहे।
डेफिनेटली यहाँ पे इतनी सारी मंदिर हैं, इतने लोग अच्छे हैं, बहुत प्यार भरे लोग हैं, शांति प्रिय लोग हैं। तो ये जो प्यार है और मुझे जो लगाव है देवभूमि से, इसलिए मैं कोई ना कोई वजह से आती ही रहती हूँ। एंड मुझे बहुत अच्छा लगा फिल्म फेस्टिवल में आकर। एंड बहुत अच्छी पिक्चर है इस वक्त फिल्म फेस्टिवल में।
फिल्म अभी जो आज दिखा रहे हैं हिंदुत्व, बहुत ही खूबसूरत है। मैं तो मन ही नहीं कर रहा था यहाँ से उठ के चले जाएं। बहुत अच्छी फिल्म बनी है।
ये डायरेक्टर जो बनाए हैं, बहुत सारे लोग हैं इसमें।
उत्तराखंड के लिए बहुत सारी कविताएं लेके आया हूं मैं। 3 दिन में हम बहुत सारा, लेकिन यहाँ के लोग कहते हैं कि अच्छे बुरे का ज्ञान रखते हैं, हम अपने अतिथि का ध्यान रखते हैं। कितना ध्यान रखते हैं आप लोग अतिथि का, अच्छे बुरे का ज्ञान रखते हैं, हम अपने अतिथि का ध्यान रखते हैं और दुनिया में कहीं भी रहें दिल में अपने हिंदुस्तान रखते हैं। प्रणाम।
मतलब वाकई में dehradun वालों ने, उत्तराखंड वालों ने दिल जीत लिया, इसमें कोई शक नहीं है। और इस प्रोग्राम के लिए शर्मा जी को इसलिए हार्दिक बधाई कि इतने अच्छे अच्छे कलाकारों को एक माला में मोती की तरह इन्होंने पिरोया है। और आप लोग भी बहुत ही, आप लोग का भी तहे दिल से शुक्रिया कि आप लोग सब इतने अच्छे माहौल में आ गए निवेदन पे। वाकई में आप लोग को देखना बहुत बड़ी बात है। तो आप सबके लिए मैं सिर्फ 4 लाइनें अपनी कहना चाहूँगी कि मुझे यहाँ आके कैसा लगा। कि हमने माना अभी हमारा अपनापन अनजान बहुत है, हमने माना अभी हमारा अपनापन अनजान बहुत है, और मन के रिश्ते जुड़ जाएं तो पल भर की पहचान बहुत है, मन के रिश्ते जुड़ जाएं तो पल भर की पहचान बहुत है। और हम बंजारे आज यहाँ हैं, हम बंजारे आज यहाँ हैं, कल जाने किस ठौर में होंगे। आपने हमको अपना समझा, आपका ये एहसान बहुत है। आपने हमको अपना समझा, आपका ये एहसान। बहुत बहुत शुक्रिया।
मैंने बहुत सारी फिल्मों की शूटिंग की हुई है यहाँ पर उत्तराखंड में, मतलब dehradun में की है, अपने उधर नैनीताल के पास वहाँ की हुई है, तो ऋषिकेश में की है, आपका हरिद्वार में की है। तो ये लगातार ये प्रोसेस बना हुआ है और बहुत अच्छा लगता है। मेरे को बहाना मिलना चाहिए मथुरा जाने का और उत्तराखंड यहाँ इस तरफ आने का।
उत्तराखंड में हाल फिलहाल में ही एक फिल्म भी शूट, 2-3 फिल्में शूट करी, औली में शूट करी और मिली जो आपकी फिल्म अभी रिलीज़ हुई है वो भी शूट करी। तो उत्तराखंड का एक तो वेदर बहुत अच्छा है, यहाँ का खाना पीना बहुत अच्छा है, मंडवा की रोटी बहुत पसंद है। So it's always good to be here in Dehradun and visit different places. तो काफ़ी अच्छा लगाव तो है, काफ़ी अच्छी वाइब है पूरी जगह।
हिंदुस्तान के हर कोने में सिनेमा देखा जाता है और ये खुशी की बात है कि dehradun जैसे पिक्चरेस्क लोकेशन में अब dehradun इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल हो रहा है। कई सालों से हो रहा है और ये एक छोटे से गैप के बाद में हो रहा है, तो इसकी एक्सपेक्टेशन तो हमेशा आसमान ही छूता है, क्योंकि अलग अलग फिल्में देखने को मिलती है, अलग अलग लोगों से मिलना होता है। कुछ मेरे दोस्त भी हैं यहाँ पर, मधुर भंडारकर भी आए हुए हैं और बड़ा मज़ा आएगा जब बहुत सारे टैलेंट एक ही छत के नीचे मिलके बैठ के बात करते हैं, आइडियाज़ एक्सचेंज करते हैं, तो कुछ अच्छा ही निकलता है।
My name is Raj Israni. मैं 1992 से बॉम्बे के अंदर कास्टिंग करता था और कई एक्टरों को काम दिलाते थे। क्वाइट रिप्यूटेड एजेंसी थी in the name of Israni Communication.
और अब इस वक्त लास्ट 5 साल से मैं काम कर रहा हूँ। इसमें इंडियन फिल्म इंडस्ट्री का पोर्टल बनाया है जिसमें it is a encyclopedia, हर एक चीज़ का प्रोफाइल बना हुआ है and there are approximately more than 3 lakh profile pages available as of today, जहां हम अभी बात कर रहे हैं। इसमें फिल्म्स हो, शॉर्ट फिल्म्स हो, टेलीविज़न शोज़ हो या OTT platforms के जो प्रोडक्ट्स हो, सब लिस्टेड हैं with all the producers, director, music directors, actors and various other category of people.
वहीं साथ में dehradun film festival के दौरान कई तरह के स्टॉल भी लगाए गए थे, जिनका अतिथियों ने अवलोकन किया।
नमस्कार, मेरा नाम राधिका गुरुंग है। मैं मास्टर ट्रेनर उत्तराखंड की हूँ, जो डायमंड प्रचार शिक्षा समिति की है ना, उसकी तरफ से। तो मेरे अंडर में बहुत सारी महिलाएं जो कि काम करती हैं। अभी हमको ये फिल्म फेयर में स्टॉल लगाने का मौका मिला, जिसमें हमारी बहनों को थोड़ा रोज़गार के अवसर मिला है मैम। तो ये हमारे जो नेपाली, ये हमारे जितने भी ये ऑर्नामेंट्स हैं, ये सब हमारी बहनें अपने हाथों से बनाया हुआ है। और जो कि हमारी ये खासियत है, इसको छड़के तिलरी, हाँ, जिसको इसको छड़के, हाँ, इसको छड़के तिलरी बोलते हैं, जो कि हमारा ट्रेडिशनल वो जो विवाहित महिलाएं उसको यूज़ करती हैं। इसका जो रेट होता है मैम, जो ये पोते का जो क्वालिटी होता है इसके हिसाब से होता है इसका तो। और जो ये है गोल्ड, मतलब गोल्ड का पानी चढ़ा हुआ है, एक्चुअली गोल्ड होता नहीं है, बट इसकी मतलब अगर आप जब तक इसको यूज़ करेंगे तब तक, जब तक पानी नहीं करेंगे, इसको बहुत चलता है, वो लॉन्ग लास्टिंग है।
मैम यहाँ पे जो भी है ये जेनिसा फूड स्टॉल में जो भी है ये नेपाली डिशेज़ हैं, जिसमें सेल रोटी है हमारा जो कि ओकेशनली और फेस्टिवल के अकॉर्डिंग बनता है, और सेल रोटी और गोरखा चटनी जो कि बहुत फेमस है, और उसके संग है हमारा भुटवा है और वो है वेज मोमोज़ है और नूडल्स हैं।
मेरा नाम है सैम छेत्री और मैं dehradun से बिलोंग करता हूँ। जैसे आप देख सकते हो, मेरा दून एकता शक्ति ट्रस्ट है। ये अधिकतर एक कहानी है जो अधिकतर लेडीज़ की कहानी है ये। तो हमने एक मतलब हर कहानी को जाके एक मतलब प्लेटफॉर्म में सब लोग को कहानी दे रखा है हमने, तो वही कहानी दर्शाया है हमने।
Samvaad365 के लिए वीडियो जर्नलिस्ट दिनेश कुमार के साथ रेणु प्रीति की रिपोर्ट।